हालो चिल्रेन हाग वायू आप सब बहुत अच्छे होगे डियर चिल्रेन आजम पढ़ने वाले हैं क्लास 7 इंग्लिश 2.4 हाव डोट दे लिटल बिजी बी चिल्रेन यह बहुत इंट्रेस्टिंग पोएम है और हम बहुत ही एंजॉय करने वाले हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए पढ़ने के बाद तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर करिए तो चलिए हम शुरू करते हैं यह पोएम समझाने के बाद में नीचे की पोएम आपको अभी समझाते हूं यह क्या है किस टाइब का पोएम है यह सारी बाते हम अभी बताते हैं पहले हम इसको पढ़ लेते हैं How does the little busy be? मतलब How does the little busy be? How does the old English है और डोत का मतलब है does Okay? How does the little busy be? देखो बच्चों इसमें यह जो बी है ना जो मधुमख्य होती है इतनी busy होती है वो कितनी बिजी होती है उसकी बस वो बाते आपे मेंशन की गई है कि वो कैसे काम करती है क्या करती है किसलिए उसको इतना बिजी बोला गया है तो चलो हम शुरू करते हैं हाग क्या हाँ दों ते लिटल बिजी बी इंप्ड इन इस शैनिंग और छोटी फी मधुक्न की बिजी होती है वो हर शह शयनिंग आपक को आपको शाहनी नहीं रहता है शय मतलब मतलब तो दिन में होता है इसके लिए बोला गया है कि यह पूरे टाइम हर एक घंटे मतलब जरा भी अपना समय बर बाद नहीं करती इसका मतलब यह है तो हम यह कह सकते हैं कि छोटी सी जो मदुमक्की होती है वो कितनी बिजी होती है पूरे समय वो अपने आपको बिजी रखती है और हर एक घंटा इम्प्रूफ करती है काम करके आगे चलते हैं और पूरे दिन पूरा सारा दिन वो हनी इकठा करती है कहां से ओपने फ्लावर यह जो फ्लावर सब भून के रहते हैं खिले रहते हैं उसमें से जाकर उसका नेक्टर लेती है तो इसके लिए पूर्ट बोल रहे हैं कि हमेशा खिले हुए फूल का वो क्या करती है उसका नेक्टर लेती है रस लेती है सारे दिन तो हमने क्या पड़ा इसमें आए फिर से देख लेते हैं छोटी भी कितनी बिजी होती है वहर एक घंटा अपना इंप्रूफ करती है बरबाद होने नहीं देती बाद में थर्ड लैंड में देखेंगे कि वह हनी को पूरे दिन इखटा करती है फूलों के पास जा इसे एक वाट जो देखें सामने नीचे लिखा हुआ है कि यह पूर्ट का नाम है हाँ स्किल्फुली शी बेल सरसे अब बोल रहे हैं कि मतलब कुशलता से कितने टालेंट के साथ कितनी कुशलता से वह अपनी सेल बनाती है सेल बच्चों देख रहे हो नहीं सब जो बॉक्स सेल बोला गया और कितनी सफाही से वह क्या करती है शी शी प्रेट्स है उसके अंदर अपना वैक्स बनाती है फिर पता नहीं वह लोग उसका भनाते है उसमें वह भरते हैं फेला हुआ जो रहा होता है स्टोर करने में मेहनत लगती है ना फूलों का रस लाते हैं वैक्स बनाते हैं फिर यह इसके अंदर सा बॉक्स में भरते हैं यह बॉक्स इतनी महनत से बनाती है कितना मेंध स्टोर करती हैं इसके अंदर स्टोर कर दालती है ऑसे बहर डालते हैं स्टोर करती हो पता है वह हुंका किया हता है वती बनाती है इतनी परिश्रम से स्वीट फूड बना कर वो इन बॉक्स में इन सेल्स में भरती है सेल्स को भी बड़े मैंने से बनाती है अब बच्चों जो हम दूसरा पढ़ने वाले हैं उस पढ़नाम पैरोडी नहीं है पैरोडी तो एक टाइप है उस पढ़नाम है हाउ डो तो लिटिल पैरोडी का मतलब क्या होते में बताती हूं जो हमने उपर का पढ़ा अभी ना हाउ डो देलेटी बीजिवी जस्ट उसका उलट यहां पर है उसमें बीजो मधुमक्की होती है उसकी वह कितना महनती है कितना काम करती उसके बारे में बताया गया और नीचे क्रोकोडायल के बारे में बताया जा रहा है कि शॉस्ता टो सुछ होता सिस्ट होता है छाना अपना कापी कर दिया थिक अगर पोम यहां प्लिखी गयिया उसकी बहुत सारी अच्छिछी खासियत लेकिन इसी पेम को यहां पर हमने कॉपी करके हमने कॉपी सब्सक्राइब करते ना मतलब क्या करते हैं अपनी अपनी क्या ही इस जो पूंच इसको यह इंप्रूव करने में ही लगे रहते हैं और उसके लिए महनत नहीं करतें अपनी शाइनी जो टेल है ना उसको वह इंप्रूफ करते हैं बस क्यों कैसे भी करके चमकाते हैं क्या करते उसके लिए वो लो कोई मेहनत का काम वो नहीं करते हैं ओके and pour the waters of the Nile नाइल एक रिवर का नाम है तो नाइल रिवर का जो पानी है उसके उपर डालते हैं मतलब एक मालो यहाँ पर क्या है क्रोकोडाइल है ठीक क्रोकोडाइल यहाँ पर है मालो बड़ा सा ठीक मैं मैं ड्रॉण नहीं कर सकती ठीक है तो एक क्रोकोडाल यहां पर है और उसकी जो पूंच है बस चमकाने में वह लगा रहता है कि वह एकदम उसको सोस्ते मेरी पूच खूँ हमेशा चमके उसके लिए कुछ हफट ने लेता है नायल रिवर में पानी के अंदर घुसके उसके पर पाई जालता अबको पता है ना उस मतलब बोनी कवरिंग तर जो हट्डी जैसा हाड कवरिंग होता है वह सकेल उसको स्केल बोलते तो हर अपना इसकेल अपने उसका जो स्कैल है ना दोको मैं आपको दीखाती हूं यह तो कार्टून में बनाया है देखो जैसे मालो यह जो ना यह सब पार्ट जो ना इसमें यह जो है बहुत हार्ड होता है तो यह इसके उपर नायल Andrea पानी आता है तो पूच को चमकाने और सुंदर बनाने में लागा रहता है अचा नेक्स टेंजामिक क्या है यह देख लेतें हाव चीरफुली ही सीम्स टू ग्रीन कहने का मतलब यह है कि हमने बी के बारे में देखा वो लोग मेहनती होती है काम करने के लिए दोड़ दोड़ के भागती है यहां वहां जूड़ती है जहां फूल खिला रहता है वहां से रस लेकर आती है सब उसको नेक्टर बोलते हैं य आड़ कवर कवरिंग जो पर का होता है वह थोड़ा उसकी बनावड भी ऐसी रहती है से बाक्स बाक्स जैसा तो थोड़ा चमकता रहता है पानी आ जाता है धूप लग जाती है तो तो आगे का स्टेंजा हमी देख रहे हैं कि हाव चेरफुली ही सिंस टू ग्रीन मतलब रही है उसा है सिंस टू कितनी च्यूर फुली वह कितनी खुशी खुशी एकड़ मुस्करा था है इसा लगदता है कि वो मुस्कुरा रहे है किया करता है बच्चों मुझöment है फिर बंद करते है दूम करते हैं अजै क्लाव मतलए पंजय क्यों होते हैं कितनी सफाई के साथ तक्षब सफाल अपने पंजय को सब्सक्राइब तुम्हाँ घ्रिया तुम्हाइब ज़्याइब नेधर किडमी थूं अच्ग्यम्क放 Ear Common हम इतना संहद में इतना के लिए हमारा जो सब्सक्राइब फडिन उलट कर तो है श्क है उसमें महनत करने को pills टें इस को एसा आलं कंग ए ऑपान वोडला जोड़ कि ख्युमें एस उहान यहीं है यहां घुल टाम होते हैं अइसा है जहां है सजहां बंद होता है फजांट आनपम उस्माील है अपने जाख यहां को खोलता है अर्फ एसा खोलता कि अ目तुड है मतलब वयलकम करते हैं कि आउ आउ आव अजाओ जो और मेरे तुरफ आजाओ था तुम लोग का आओ अइसे एची इस लगता है कि सबκα सबको करता है और जब लोग देखो आ जाती इन्टा के से मुंह बंद करती और यह वाला जो पुम है इसको लिखा है किसने लिएस के एस टाइप के जो पुम होती बच्चों जब किसी दूसरी प्वेम का कॉपी करके ठीक कॉपी करके लेकिन लेकिन जो है पहली पॉम में क्या अच्छा यह उसमें क्या था तेखो द बी T stands for hard work and positivity but but the Crocodile stands for laziness mischief and negativity got it okay I hope children up or something I have a or mostly up key in a coffee cover career chapters unit 3-4 हो गया है unit 1b होने ही वाला है unit 1b हो गया है unit 2 बस हमारा बागी है ओके चल्रें चलिए मिलते नेक्स वीडियो में बाय बाय थैंक यू